प्रोफेसर अकिल स्वामी जी जुड़ गई है एक ऐसे शांधार प्रोफेसर जो पढ़ाते थे तो भी उनकी आवाज ऐसी तलखी के साथ गुश्टी थी और उनके पढ़ाईवे बच्चे आज नेतिकता का समाजिक मर्यादा का पालन करके देश कलाला कोन में हैं बहुत अच अच्छे विचार रखते हैं बहुत ओजसी विचार रखते हैं प्रोफेसर अकिल स्वामी जी मैं आपसे जाना चाहता हूं कि जो भाशा की मर्यादा का उनलंगन पिद्धार मंतिजी कर रहे हैं बूर्टों का सड़बार ऐसी भाशक हो गया यह शोबद है क्या यह डर है प भी कोई तल्की नहीं है हम केबल विचलेशन करते हैं बागी लोग तल्क हो जाएं उस पर दो बात अलगे खैर पिछले चौदे महिने के अंदर हिंदुस्तान देखे चौदे महिने पहले हिंदुस्तान में चुनाओ एक तरफा था मोदी जी अच्छी तरह से चुनाओ दो 2014 का लोग सभापा अब यह सिमठ गया है घांधी और गोड्से की बीचल पाया एक तरफ वो लोग है जो घांधी को अभी उनके साथ हैं जो गांधी का रास्ता छोड़कर थोड़े भ्रमित हो गए थे वो गांधी के रास्ते पे लौट आए हैं ये राहूल गांधी ने अपनी पदियात्रा से और उसके बाद जो उनका कार पणाली रहा उन्होंने सिद्ध कर दिया कि वो गांधी वादी है और गांधी के रास्ते लोग तंत्र में यह नारा यह दावा एक अकेला सफरभारी क्या ये देश की लोगतंत्रिक विवस्था पे सबसे बड़ा प्रहार है या नहीं लोग सभा के अंदर कोई व्यक्ति कहे एक अकेला अरे आप एक अकेले आप जो हैं आपको बनाया जिनोंने हैं वो करोणों लोग गाउं में सिचाई कर रहे हैं वो बीज रोपन कर रहे हैं वो मोटर साइकल पे घर घर लोगों के समान पहुंचा रहे हैं नौर एर कंडिशन ट्रकों में 14- चोदे 15-15 घंटे चल रहे हैं जब तामाटर 200 रुपए का किलो हो जाता है वो देश की जंता जिन्हों ने आपको पांस द्रेस प्रती दिन बदलने का मौका दिया है नौ करोण की कार में 10 करोण की कार में गूमने का मौका दिया है यह आपकी शक्ति नहीं है यह देश की ज पास से सहमत नहीं होंगी मोदी जी मिजोरम इसले नहीं गए कि वहाँ 80 परसेंट पॉपुलेशन क्रिश्चन है देखे यह चुनाव उसी प्रकार का हो रहा है इंद्रा गाधी के जमाने का ना जात पर ना पात पर अब यह क्रिश्चन और हिंदू और मुसल्मान की बाद छो हैं वो आधिवासी अचा फिर वो बंगला देशी हैं वो महनमार के लोग हैं तो इस प्रकार का जो एक राश्च्रोबाद ठलाया जाता है वो भारतवासी हैं वो देश के रहने वाले हैं और इस देश का अंग हैं और आधिवासी हैं तो प्रश्रे यह उठता है कि इस प्र पूरी तरे से तूट गाएं हैं और इसलिए परिशानी हो रहे हैं होदीजी को इसह पर इचानी हो रही है पृजिए पिको कि बड़ी महनत से उन्होंने जहर की जो फसल बोई थी वह कटने से पहले ही सुख गई और अब सवाल नफरत से काम चलेगा, कभी आप कैनेडा को इसलिए दुथकार दें कि वो सिखों को प्रोटेक्शन देता है, वो लोकतांतिक जो भी उनकी भावना है, उसको प्रगट करने पे उन पे अत्याचार नहीं करता, सिखों को अलग कर देते हैं, फिर मणेपूर में आप क्रिशनों को अलग कर देते हैं, फिर आप जो हैं मुसल्मानों को तो वैसे ही आपने अलग कर दिया, फिर साउथ के जो ग्रवडियन कल्चर के लोग हैं, उनको अलग कर देते हैं, फिर आप कहते हैं, जो राम का नहीं, वो किसी काम का नहीं, इसका माने भीमराओं अंबेटकर साहब ने, जो कस्में खिलाई थी, कि हम किसी देवी देवता को, मैं हूँ रामबक, मैं सनातनी हूँ, मैं राम को मानत लेकिन इस देश में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो राम को नहीं मानते जो नास्तिक हैं जो यह मानते हैं कि नहीं उन आरे सवाजी हैं जो कि भगवान की पूजा नहीं करते हैं मुर्ति पूजा नहीं करते हैं वो हमन करते हैं वो अगनी को भगवान का सक्षी मानते तो इस द मंदिर जब बन जाएगा उसके अंदर कम से कम 50 प्रतिशत OBC पुजारी होंगे उसके अंदर कम से कम 30 पुजारी दलित और आदिवासी होंगे बाकि 20 प्रतिशत ब्रहमनों के लिए सुरक्षित कर लीजेगा लेकिन अगर अगर 100 परसेंट रिजर्वेशन ब्रहमनों के लिए उन मंदिर ब्रहमनों होने के बाउचुद कह रहा हूं मैं तो मैं समस्ता हूं देश की एकता खंडता के लिए खत्रा हो जाएगा दूसरा ये कि RSS प्रमुक कल अगर इस्तिफात दे दें अपने पोस्स से और वहीं कसी दल फरसे और गडासे और कटे लहराने के लिए यूज़ करना चाते हैं वोट में उनको हिंदू बना लेते हैं फिर उनके आदिवासियों के चेहरे पर विशाप कर देते हैं तो मैं मानता हूं कि देश कमजोर हो रहा है और मेरे लिए मेरा धर्म जितना इंपोर्टेंट है जि है जहर काम नहीं कर रहा है मोहबद काम कर रही है लगाई मोहबद और जहर के बीचे बीचा बीया है और मोहबद जीते कि अधितल में मतलब किया कर्यों दशला है शिसका फ्रॉपार कि अधिक हार देश थे में पुर्सेशन में प्नाया है हुँने खुछ लाया है कि उसके दो वजहें क्वार्पल के जलाया हिस दि जाता है कि अहंकार का नरा न्ट हो लेकिन आप देख लीजिए कि मॉदी जी अहंकार से कितना दूर है बार पनल पता चलता है यह वह हम दूती नास flavored कि इवल मेरी झाल, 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 झाल.